नमश्कार स्वागत आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में और आज हम बताएंगे आपको कि कटोरी ब्लाउज में बस्ट पॉइंट कैसे जाने किसी भी साइज के अकोडिंग बस्ट पॉइंट कितना होता है और कैसे हम कटोरी की कटिंग करें और में जो इसका फूल ब्र आरे हो वीडियोऊ पसंद आई तो लाइक कीज़एगा शइश कीजिएगा कॉमेंट कीजिएगा और rånकि आपने हमारी चैनल को सबस्क्राइब कर लें थे क्या होता है कि काफी हमारी सब्सक्राइबर बहुब क़िन नों की डिमढन है कि आप यह बताएं कि हम हर साइज के तो देखे मैं आपको बताऊंगी कि सबसे पहले बहुत ईजी तरीका है ज जो अमारे इस थे לאे मों गरेंग तो यह UP और बस्ट पॉइंज नहीं आएगा उसके अंदर आपको प्लस आदा इंच करना मुगा बस्ट पॉइंट के लिए तो उतके 6 इंच पॉइंच E बस्ट पॉइंट होगा 38 के लिए अब इसके अंदर अगर आप बंद गला बना रहे हो तो उसके अंदर आपको आदा इंच और एड़ करना होता है क्योंकि बंद गले के अंदर यहां से इसकी जो लेंथा वो बढ़ जाती है और ओपन गले के अंदर यह जो लेंथ है वो साईजा ँचनल जो पोरिष हैं इस पोईंट कितनी में?38 कि इसका पोइंट कितना देख लेतियं यहां पर इस पोइंट तक ऎम इसको जानेंगे स्थ इस पोइंट तक आप यह देखे बिल्कुल से भर यत बराबर में साडे नहीं यह यह जो पॉइंट है ना में जो पॉइंट है वह साड़े नो इंच पे आ रहा है तो सिम का तो एक्स्टा लेना होता है यहां पर हम जो लेते हैं उससी चोड़ा नहीं कम नहीं हो वमारा बस्ट पॉइंट बिल्कुल बस्ट के उपर यह पॉइंट रहना चाहिए तब आपका ब्लाूज परिक्ट बनेगा तब आपका ब्लाूज शहीं बनेगा तो ओपन गले के अंदर चेश्ट का फॉर्थ पार्ट प्लस फण पीछ लेते हैं और थ, बंद होता है लिए उस्टका फॉर्ठ पैट प्लस वन इंच करते हैं जैसे 32 का color neck blouse बना रही है bust point निकालना है तो उसका chest का 4th part 8 inch हुआ plus 1 inch कर लीजिए बंद गले में 9 inch पे आपका ये bust point आना चीए इस तरह से इस तरह से ये point 9 inch पे आना चीए तो आपका blouse जो परफेक्ट बनेगा तो size के according बिलकुल परफेक्ट आते हैं तो ये आपकी जो blouse की fitting परफेक्ट आएगी बस आज की वीडियो में इतना ही मैं समझती हूँ कि आपकी आज की जो वीडियो आपको बहुत useful रहेगी और भविशे में इसी तरह की बहुत सारी अच्छ अच्छी वीडियो जो आपको मिलती रहेगी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो पसंद आई तू लाइक जरूर कीजिएगा